तो दोस्तों अब तो यहाँ पर जापान एक काफी बड़ा ही कमाल करके दिखा रहा है दरहसल अब यह लोग लगबख साड़े 3,000 किलो भारी भरकम टर्पाइन को सीधा समंदर में डालने वाले है और इससे तो यह लोग unlimited electricity generate करने का इने एक रास्ता मिल गया है यहाँ पर आप आप आर्टिकल भी देख सकते हैं जहाँ पर साफ साफ बता गया है जपैन इस पुटिंग 3,330 कीजी टर्बाइन इंटो सी डिस्कवर्स अ न्यू वे तो जनरेट एलेक्रिसिटी और भारत के लिए इस तरह की technology इसलिए इतनी ज्यादा important है because हमारे पास तो काफी लंबी almost 7,000 km लंबी coastal line मौझद है और अगर ऐसी बात है तो क्यों न हम इस तरह की Japanese technology को use करते हुए renewable energy का भंडार हम create कर सकते हैं भारत में यहां पर in fact scientist लोगों का भी कहना है कि पूरे अर्थ में अगर हम देखो तो ocean के लावा तो हमें कहीं पर भी नहीं मिलेगी इतनी immense energy जितना ocean में अक्केला मौझद है और इसी का utilize करना चाहता है अब Japan विसे इसे Japan ने काईरियो नाम दिया है इस पूरा structure की लंबाई है 20 मीटर की और इस एरो प्लेइन की shape में बनाया गया है यहां पर दो भारी भरकम cylinders है of equal size जिसे फिर 11 मीटर long turbine blade से connect कर दिया जाता है अब आपको बता दें कि इसे manufacture किया है IHI Corporation that means Ishikwajima, Harima, Heavy Industries जो कि एक Japanese company है 10 साल से यह लोग experiment कर रहे थे इस technology को लेकर और finally अब जाकर यहां पर हमें इतना fruitful नतीजे दिखने मिले अब यह technology Japan के लिए और भारत के लिए भी इसलिए इतनी जादा important है because हम दोनों के यहीं पर cyclone circulation होता रहता है अक्सार आपने देखा होगा कि Japan में तो काफी बार होता है बट इंडिया में भी यहां पर हमारे जो coastal area से जैसे गुजरात के पर नौर्थ इस्ट के जो coastline है वहां पर काफी बार काफी लाकों में cyclone जैसी situation आ जाती है सो ऐसे समय में यहां पर immense current को harness करके हम अराम से बहुत ही ज्यादा energy को generate कर सकते है almost 205 GW of electricity जो कि अपने आप में ही बहुत ही ज्यादा massive है और यह जो capacity यह तो almost पूरे Japan की लगबक capacity ही है electricity generation की तब सोच लो कि अगर इस तरह की technology भारत में आ जाए तो तो फिर यहां पर electricity की cost कितनी ज्यादा घड़ जाएगी और पूरी तरह से 100% clean electricity पूरे भारत में भेजी जा सकती है वैसे इसकी speed की बात करें तो यह लगबक produce करता है 100 kilowatt of power at a flow of 2-4 knots that means 1-2 meter per second जो की एक wind turbine जो shore पे install किया है उससे तो कई गुना जाता है वैसे इस technology को भारत में लाना चाहिए या नहीं इसके बारे में आपकी क्या रहा है definitely comments में आताईएगा